इस्राइल लेबनान तनाव के बीच एक और मोर्चे से चौखा देने वाली तस्वीर साथ आई है सीरिया बॉर्डर पर तुर्की और रूस ने जॉइन पैट्रोलिंग शुरू कर दी है तुर्की के राश्पती एरदा आन का ये एक्शन उसके बात हुआ है जब उन्होंने कह था कि वो जरूरत पड़ी तो इस्राइल को उसके घर में घुसकर मारेंगे तुर्की नेटो को सदच्य देश है और पूरा नेटो अमेरिका समेथ इस्राइल के पक्ष में खड़ा दिखाई दी रहा है सवाल है क्या एरदा आन के दिमाग में नेटो में फूट का प्लान च संगठन दुनिया के 32 अमीर देशों का सैनिक संगठन दुनिया भर में हथ्यारों की सप्लाई करने वाला संगठन अमेरिका जिस संगठन पर करता है गर्व उस संगठन में अपड़ सकती है फूर्ट चूटेगा नेटो तोडेंगे एरदोआन ग्रिह युद्ध की आग में जुलस्ते देश सिरिया के उतरी सीमा पर तूर्की और रूस ने जॉइंट पेट्रोनिक शूड़ करती है रूस और तूर्की की सेना के टैंक मूव कर रहे हैं सीमा पर दोनों के फाज गश्क लगा रही है तूर्की खुलकर सिरिया के उस बशर अल-असद सरकार के साथ क्या तूर्की के राष्टपती अर्दवान के दिमाग में नेटो में फोट का कोई बड़ा प्लैन चल रहा है तूर्की के अर्दवान और रूस के राष्टपते पुदिन के बीच की अंडरस्टेंडिंग समझे बिना ये समझ पाना मुश्किल है कि नेटो का मेंबर होने क बावजूद तुर्की अक्सर अमेरिका के खिलाफ क्यों खड़ा दिखता है क्यों दुनिया भर के एक्सपर्ट मानते हैं कि तुर्के भले ही नैटो का सदस्य है लेकिन उसकी सानुभूती अमेरिका विरोधी देश इरान, रूस, लिबनान, यमन, फिलिस्तीन, चीन और उत्तर कोरिया जैसे देशों के साथ दिखती है इसके पीछे की वज़ा को समझना बहुत जरूरी है क्योंकि तुर्की वो देश है जो इरान, इसरेल के तराओं के बीच ही नहीं यूक्रेन, रूस, के युद्ध के बीच भी बहुत बड़ी भूमिगा निभाने की स्थिती में है तुर्की वो देश है जिसके राष्टपतिय दुआ ने खुलकर दो टुक शब्दों में कहा कि वो हमास के समर्थम में इसरेल के भीतर भुसकर हमला कर सकते हैं जाहिर है ये जवाब किसी और को नहीं बलके नैटो के लीडर अमेरिका को है तुर्की वो देश है जो यूक्रेन रूसी युद में रूस के साथ खड़ा दिखता है तुर्की ही वो देश है जहां रूसी युद शुरु होने के बाद मुतिन अंकारा पहुँचे थी शांती समझोते के लिए लिहाजा तुर्की के हर कदम पर पूरी दुनिया की नजर होती है इसलिए तुर्की अगर नए ठंक से रूस के साथ मिलकर सिरिया बॉडर पर गश्क लगा रहा है तो ख़वर बड़ी बच जाती है क्योंकि तुर्की उसका समर्थन कर रहा है जिसका विरोध नैटो करता है लिहाजा सवाल उठता है कि क्या तूटेगा नैटो तोड़ेंगे अर्दवान एर्दवान और पुतिर के बीच जबरदस्त बॉंडिंग है इस वक्त रूस को तुर्की जैसे देशों की जरूरत भी बहुत है तुर्की नैटो के भीतर बैटकर रूस का समर्थन करने वाला अकेला देश है और जो हालात इस समय रूस के कुर्सक में पैदा हुए है उससे एर्दवान पुतिर के लिए सिर्फ एहम नहीं बलकि बहुत एहम हो गए है एर्दवान क्यों नैटो में डाल सकते हैं फूट इसके डिचेल दिखाने से पहले रूस के कुर्सक में क्या चल रहा है देख लेते हैं युक्रेणी सेना ने कुर्सक में बरे तीसरे पुल को भी गिरा दिया है युक्रेण के वायु सेना कमांडर माइकोला ओलेश्यूक ने इसके पुष्ट की है ये सभी पुल कुर्सक के गलुसकोवस की जिले में सीम नदी पर बने थे अलजजीरा के मताविक इन सभी पुलों के टूटने से रूसकी सप्लाई लाइन पर असर पड़ेगा सीम नदी पर पहला पुल जिसे शुक्रवार को युक्रेणी सेना ने उड़ाया कुर्सक का दूसरा पुल जिसे युक्रेणी सेना ने डोन से उड़ाया था सीम नदी पर रूसका तीसरा पुल जिसे युक्रेणी ने उड़ाया युक्रेणी के राश्पती जलिंसकी का कहना है कि वे कुर्सक के इलाके पर हमला कर रहे हैं ताकि इसे वफर जोन बनाया जा सके वफर जोन में दो देशों के बीच में खाली जगह होती है इस जगह पर किसी का कब्जा नहीं होता सेलिंसकी ने दावा किया है कि उक्रेणी ने रूसी शहर सुझ्जा पर कब्जा कर लिया है युक्रेणी सेना रूस में 35 किलो मिटर अंदर तक खुश चुकी है जलिंस्की ने वीडियो संदेश में कहा कि सुज्जा में अब युक्रेणी मिलीटरी कमांडेंट का सेंटर खुल चुका है 6 अगस्त को युक्रेणी ने रूस के कुर्स के लाके पर हमला किया था युक्रेणी सेना ने 15 दिनों में रूस के बिरानबे गाओं पर खबजा कर लिया है युक्रेणी के अचानक हमले के बाद 2 लाक से जादा रूसी नाग्रीकों को अपने घरों से भागने पर मजबूर होना पड़ा है धाई सालों के युद्ध में इस तरह के पलटवार के आशंका फुतिन को शायद ही होगी फुतिन अपने सैनी कमांडरों के साथ मेचिंग पर मेचिंग कर रहे हैं फुतिन युक्रेणी पर खबजा करने निकले थी और अब अपनी ही जमीन के लिए लड़ रहे हैं वो भी अपने से बहुत कमजोर देश युक्रेण से क्यों इसे लिए क्योंकि युक्रेणी जमीन पर बस लड़ता दिख रहा है उसके पीछे की ताकत वो नैटो है जो हत्यास सप्लाई कर रहा है जो जलेंस्की को हर संभो मदद कर रहा है और वो किसलिए क्योंकि रूस की सीमा से सटे देश युक्रेण में संगठन का विस्तार हो सके युक्रेणी वेब साइट कीओ इंडिबेंडन्ट के मताबिक युक्रेणी सेना के जनरल स्टाफ ने दावा किया है कि 24 फरवरी 2022 को युक्रेणी पर हमले के बाद से 6,3,000 रूसी सेनी का अपनी जान कवा चुके है जनरल स्टाफ ने टेलिग्राम पर कहा कि युक्रेणी ने पिछले 2,5 साल में रूस के 8,552 टैंक्स 16,542 बखतरबंद गाडियां 17,216 आर्टिलरी सिस्टम 11,166 रॉकेट सिस्टम 928 एर डिफेंस सिस्टम 360 हवाई जहाज 328 हेलिकॉप्टर 13,902 ट्रोन 28 जहाज और एक सम्मरीन बरबाद हो चुके ही युक्रेणी के जनरल स्टाफ के दावे की पुष्टी नहीं की जा सकती लेकिन कुर्स की तबाही की तस्वीरें तो कम से कम सच दिखा रही है कि पुटिन किस कदर सेलिंस्की के फाज के हमलों से बेचैन है ऐसे में ही तुर्की जैसे देश का साथ मिलना पुटिन के लिए जलते जख्म पर मरहम का काम करेगा लेकिन सवाल है कि अर्दवान को इसके जरूरत क्यों दिखती है कि वो नेटो जैसे शक्तर शाली संगठन में होने के बावजूद अमेरिका के दुश्मन देश रूस के साथ गलबाहिया करें ये समझने के लिए आपको तुर्की के नैटो तोड़ो वाली ररण नीती की डिचेल समझनी होगी इस्लामिक नीतियों पर चलने वाले अर्दवान 2003 में सत्ता में आने के बाद से हैं इसरेल के खिलाफ मुकर रहे हैं फिलिस्तिनियों के परती इसरेल के रवाये की सक्त आलोचना करते रहे हैं एर्दवान गजा में इसरेल की करवाई को अपराद बताते कह चुके हैं कि ये निरसंगार है एर्दवान हमास जिसे इसरेल, अमेरिका और यूरोपिय यूनिन आतंकी संगठं कहते हैं उसको लेकर मानते हैं कि एक ऐसा समू है जो अपनी जमीन और लोगों के लिए लड़ रहा है तो मद्यपूर में अपनी इसलामिक नीटियों के कारण एर्दवान हमास के साथ खड़े हैं जिसका अमेरिका विरोध करता है अमेरिकी सेंटर कमांड के मताबिक अब्दुर्रह्मान अलमकी सिरिया में आतंकवादी कधिवीदियों की निगरानी करने का जिम्हदार था मकी हुरास अलदीन के शूरा परिशत का सदस्से था हुरास अलदीन जिसे धर्म के संरक्षक के रूप में जाना जाता है अलकाइदा से जुड़ा एक समू है मकी आतंकी संगठन अलकाइदा में एक बड़ा ख़त रखता था इसके कारण अमेरिका उसे अपने देश के लिए सीधा खतरा मानता रहा है हुरास अलदीन की एक मत्वा कांशा अमेरिका और पश्रमी देशों के खिलाफ हमले करने की है तूर्की के हित नैटो संगठन के मकसद से टकराते हैं और पुतिन का टकराओ नैटो से तो सर्व विदित है लिहाजा एर्दवान और पुतिन मिलते हैं तो दुनिया को आश्रेरे नहीं होगा और स्क्राइब में नैटो में जू छोनी जाए है